बीते कुछ दिनों से बायोमेट्रिक ईपोज मशीन की तकनीकी बाधाओं से राज्य भर के राशन दुकानदार और रेशन कार्ड धारक परेशान हैं। यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में भी राशन की दुकानों के सामने कतारों में खड़े एक ग्राहक भी इस तकनीकी बाधा की वजह से बगैर राशन लिए ही पिछले पैर वापस लौटते दिख रहे हैं। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की ये रिपोर्ट।
भारत देश के आम नागरिक आधुनिक गैजेट्स या मशीनों के आदी नहीं हैं। तकनीकी सुविधा से लैस उपकरणों के इस्तेमाल का गणित आज भी अधिकतर आम लोगों के पल्ले नहीं पड़ता। शायद यही वजह है कि देश में बीते कुछ सालों में डिजिटल इंडिया, कैशलेस इंडिया और मेक इन इंडिया का खूब डंका पीटा तो गया, लेकिन जमीनी स्तर पर यह सारी आधुनिक सौगातें धाराशायी होती हुई दिख रही है। इतना ही नहीं, आज भी ईवीएम मशीनें हटाकर बैलेट पेपर पर चुनाव कराने का आग्रह गांव और शहरों की नुक्कड़ चर्चाओं से लेकर टीवी चैनलों की डिबेट में भी सुनने मिलता है। अब इसे लोगों की उदासीनता कहे या अज्ञानता, आधुनिक मशीनों और तकनीकी सुविधाओं के प्रति आम लोगों में धारणा है कि मशीनें अक्सर धोखा देती है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इन दिनों राशन दुकानों की बायोमेट्रिक ईपोज मशीनों में जारी तकनीकी बाधाएं खत्म होने का नाम नहीं ले रही, जिस वजह से बीते कुछ दिनों से राशन दुकानों के सामने कतारों में अपने बारी का इंतजार कर रहे ये लोग बगैर राशन लिए ही वापस लौटने को मजबूर है। मालूम हो कि राशन दुकानों में अब बायोमेट्रिक ईपोज मशीनों से आधार कार्ड लिंक होने से थंब या फिंगरप्रिंट लेकर अनाज दिया जाता है, लेकिन इन मशीनों में बीते कुछ दिनों से तकनीकी समस्या थमने का नाम नहीं ले रही, जिस वजह से राशन कार्ड धारकों को अनाज मिलना टेढ़ी खीर साबित हो गया है। यही वजह है कि अब ग्राहक वर्ग में भी गुस्सा फूटने लगा है।
हे मशीनमुळे आम्हाला एवढा त्रास आहे की सगळे कामधंदे सोडून इथं उभं राहावं लागते. 4-4 दिवस नंबर नाही लागत. मशीनमध्ये थंब नाही आहेत, आम्हाला घरी त्रास होते. मग वापस जावं लागते, पुन्हा घरी यावं लागते, पुन्हा घरी जाऊन वापस यावं लागते.
ताकि हम 5 दिन से यहाँ चक्कर काट रहे हैं, मुसीबतों में आ रहे हैं, क्योंकि हम बाहर गांव रहते हैं। बाहर गांव से आने के बाद भी यहाँ हमारा रिजर्व नहीं लग रहा, मतलब हमारा नंबर नहीं लग रहा। मतलब गवर्नमेंट की एक ऐसी सुविधा है कि यह मशीनें बंद रह रही, सब बातें तकलीफ में जा रही है। हाँ, सब मुफलिस लोग ये मजबूर लोग, मजदूर लोग यहाँ आ रहे हैं।
5-6 दिन से हम वापस जा रहे हैं। माननीय हमारे कलेक्टर साहब से निवेदन है कि ये मशीन का तुम मसला हल करो। और SDOP से हमारा ये भी है निवेदन और तहसीलदार से भी है कि मशीन का जो है 5-5 दिन से हम रोज़ मजदूरी गिरा के यहाँ आ रहे हैं और मशीन ही चालू नहीं रह रही तुम्हारी, तो हमने क्या करना?
बहुत तकलीफ हो रहा है।
हमारी रोज़ मजदूरी गिराना है कि ये 5-5 10-10 किलो अनाज लेने को आना?
इस समस्या से ग्राहक वर्ग में हताशा है। राशन नहीं मिलने से वे परेशान हैं। वहीं राशन दुकानदार भी ग्राहकों को राशन क्यों नहीं मिल रहा, किस वजह से नहीं मिल रहा, यह बात समझाते समझाते बेजार हो चुके हैं। वे चाहते हैं कि उनकी समस्या से उन्हें जल्द से जल्द निजात दिलाई जाए।
ई पॉज मशीन की इतनी तकलीफ बढ़ गई है क्योंकि ऊपर से अगर रेंज नहीं रही तो कम से कम एक गिरे को आधा घंटा लगता है और उसमें थम आते नहीं और लोग चिल्लाते, गर्दी बहुत बढ़ जाती है। और अधिकारी से हमने अगर बात करें तो वो बोलते ऊपर से प्रॉब्लम है, तो हमने किसको बोलना।
ऐसा नहीं है कि यह समस्या केवल दिग्रस तहसील तक ही सीमित है। बताया जाता है कि राज्य भर में ही नहीं बल्कि देश भर में यह समस्या जारी है। दिग्रस के तहसीलदार सुधाकर राठौड़ ने INBCN को बताया कि सर्वर डाउन होने से उपजी इस ऑनलाइन समस्या का हल स्थानीय प्रशासन के पास नहीं, फिर भी उन्होंने इसकी शिकायत जिलाधिकारी कार्यालय के समक्ष रखी है। तहसीलदार सुधाकर राठौड़ ने ग्राहकों को आश्वस्त करते हुए कहा कि राशन कार्ड धारकों को घबराने की कतई जरूरत नहीं है, क्योंकि तकनीकी समस्याएं चाहे जो भी हो, ग्राहकों को उनके हिस्से का अनाज निश्चित रूप से दिया जाएगा, इसमें कोई शक नहीं। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।